इसराएल और हमास के बीट जारी जंग अब नितन्याहो के लिए एक बड़ा चिंदा का विश्चे बन गया है क्योंकि जिस तेजी से इसराएल हमास को नुक्सान पहुंचा रहा है उसी तेजी से उसके प्रतिरोधी गुट इसराइली इलाकों को दहला कर फिर से इसराइली बलो को उसी जगह पर खड़ा कर देते हैं इसराइली बलो के लिए सबसे बड़ा चैलेंज हिजबुल्ला बना हुआ है जो लगातार अपने हमलों से उत्तरी इसराइल में तबाही फैला रहा है हिजबुल्ला ने अपने घातक हमलों से इसराइल को इतना जधा नुक्सान पहुँचाया है कि उसकी कमर टूट गई है ऐसा नहीं है कि हिजबुला के हमलों से इसराइल शान्त है IDF भी जम कर हिजबुला पर हमलावर है लेकिन इतना होने के बावजूद भी हिजबुला जंग के मैदान में डटा हुआ है और हर रोज इसराइल पर मिसाइल रॉकेट और ड्रोन हमले कर रहा है और इसी कड़ी में हिजबुल्ला ने एक बार फिर बदले की कारवाई करते हुए इस्रैली फोर्स पर आत्मघाती ड्रोन से मतला साइट पर सीधा हमला किया जिसमें कई जवान खायल हुए इसके साथ हिजबुल्ला ने जबल नधार में आयोएफ पर रॉकेट से सीधा हमला किया और इससे पहले बारम फॉरिस्ट में आयोएफ के गुट को भी निशाना बनाया यही नहीं हिजबुल्ला ने कबजे वाले लिबनान के शेबा फार्म में जबदीन साइट को रॉकेट से निशाना बना कर सीधे हमला किया और प्रतिरोध ने कबजे वाले लिबनान के कफार चौबा हिल्स में रामथा साइट को रॉकेट से निशाना बनाया अलमयादीन की एक रिपोर्ट के मुताबिक लिबनान से कबजे वाले शेबा फार्म और कफार चौबा हिल्स में इस्राइली ठिकानों पर सीधी गोली बारी की गई जिसमें इस्राइली बंडों के कई जवान घायल हुए और इसके जवाब में इस्राइल ने भी ड्रोन से हमला किया इस्राइली मीडिया ने दावा किया कि लिबनान से मेटुला बस्ती की ओर दो रॉकेट दागे गए जिसमें भीशन तबाही हुए इस हमले का एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें देखा जा सकता है कि इसराइली ड्रोन एडियाशे शहर और उसके आसपास के इलाकों में कैसे घातक विस्खोटक बरसा रहा है जिससे इलाके में आग लग जाती है और तबाही का मनजर दिखता है इसके साथ ही इसराइली हमलों में दक्षरी लिबनान के कई गाओं पर तोप के गोले, फॉस्फोरस बम और मशीन गन से गोली बारी भीगी गई जिसमें तोप खाने की गोला बारी कफार किला और एता अल शाप के शहरों के बाहरी इलाकों तक नुकसान पहुँचाया है लेकिन इतना सब होने के बाद भी हिजबुल्ला के हमलों में कमी नहीं आई हिजबुल्ला जंगी मैदान में उसी जजबे के साथ इसराइली बलों और इलाकों पर हमले करना जारी रख रहा है इसी कड़ी में इसराइली सैने संचालन प्रभाग के पूरु प्रमुक रिटार्ड मेजर जनरल इसराइल जीव ने हिजबुल्ला की तारीफ और सपोर्ट में बड़ा बयान दिया है इसराइली मीडिया चैनल 12 को दिये गए अपने एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा कि हमास के साथ युद्ध के एक साल के करीब पहुँच रहा है फिर भी हम निरणायक रूप से लड़ाई जीतने में असमर्थ हैं भले ही हमास हिजबुल्ला की तुलना में एक कमजोर प्रतिद्वन्दी है लेकिन हिजबुल्ला ने हार नहीं मानी है और इसकी सबसे बड़ी उपलब्दी है कि इसने इसराइल को एक साल में मानो अपंग कर दिया है इसके साथ ही जीव ने कहा कि इसराइल अभी भी इरान के खत्रे से बाहर नहीं आया है जीव ने इस युद्ध को लेकर समझोते की बात भी कही और सुझाव दिया कि इस युद्ध को समझोते के तहत ही रोका जा सकता है समझोते से ही गाजा में और इसराइल में शान्ती लाई जा सकती है